इस समय जो है मुख सस्यक्रिया जो है इस बात का ध्यान रखना पोशक्तत प्रबंदन यदि हम गोबर की गली सड़ी काथ डाल ले हैं तो 10-12 तन रोपाई के समय डाल देनी चाहिए लेकिन नाइट्रोजन की जो है हमारी मात्रा लगबग 130-140 किलोग्राम जो अधिक लिए 20-45 किलो ग्रांजी सलपेट की जब हम लास परलींग करते हैं उस्टर में जो है हम पडलींग करने प HORanni करने से पहले जो है पूरी स्पैस की मात्रा सिन्गल सिभ्ण सष फॉस्पैट के रूप में żyा कि सिंगिल से बå फॉस्पेट हैं को आपरिस से हो जाती है पोटास की जो है मुरेट और पोटास से देना चाहिए और जिंक को जो हमको clean sulphate, afto-i maydate जो 21 परसेंट का जिंक आता है क्योंकि उसमें sulfur भी होती है जिंक भी होती है तो हमको last purling के समय डाल देना चाहिए लेकिन nitrogen को जो हमको उसमें नहीं देना चाहिए भलकि रोपाई के जो है हमको लगवग 6-8 दिन बाद देना चाहिए ताकि हमारे जो है जड़े मजबूत हो जाए और जड़े जो है हमारी नाइटोजन को लेने की छमता रखें तो इस तरीके से हम नाइटोजन को तीन भागों में बाट कर देंग कर दो जड़े जादोजन को अपना भागों में जो है